एक बड़ी खबर आपको हम सिवान जिले के भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र से दिखा रहे हैं, जहां भगवानपुर हाट थाने की पुलिस ने एक महिला के इशारे पर उसके ही पति की हत्या कर देने के आरोप में शामिल कई बदमाशों में एक को रविवार को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार युवक बसंतपुर थाना क्षेत्र के खड़ही गांव निवासी सुरेश मांझी का पुत्र राहुल कुमार है।
वीडियो बना साहब मांग रहा वीडियो रे। कबिया।
पुलिस गिरफ्तार बदमाश से लगातार पूछताछ कर रही थी और पूछताछ करने के बाद उसे सिवान जेल भी भेज दिया। अब तक मिली जानकारी के अनुसार मृतक संतोष कुमार भारती की पत्नी डेजी कुमारी का राहुल कुमार के साथ करीब सात साल से रिश्ता है और अब दोनों साथ साथ रहना भी चाहते थे। इस बात की जानकारी पकड़ाने के बाद राहुल कुमार ने पुलिस को खुद भी दी है। चर्चा इस बात की भी है कि पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए गए युवक राहुल कुमार ने मर्डर का लाइव वीडियो कॉल कर अपनी तथाकथित प्रेमिका को भी दिखाया था। पुलिस हत्याकांड में शामिल अन्य अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए लगातार अब जगह जगह पर छापेमारी कर रही है। मालूम हो कि भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के खेड़वा गांव निवासी ललन पर्वत की पुत्री डेजी कुमारी की शादी पिछले करीब 10 साल पहले हुई थी। बता दें कि डेजी मृतक युवक संतोष कुमार भारती के बड़े भाई विनोद भारती की साली है। मृतक की पत्नी डेजी कुमारी ने शादी से पहले गुरिया कोठी की एक युवक के साथ शादी रचाई थी। उसे छोड़कर उसने अपनी बहन के देवर संतोष भारती से 10 साल पहले प्रेम विवाह कर लिया था। लेकिन चर्चा इस बात की है कि उसका रिश्ता शादी के दो तीन साल बाद से ही राहुल कुमार से जुड़ गया। इधर कुछ दिनों से दोनों अब साथ साथ रहना चाहते थे, लेकिन संतोष भारती इस अवैध रिश्ते में मुसीबत बना हुआ था। जानकारी के अनुसार संतोष का एक आठ साल का बेटा भी है। पत्नी ने किसी का परवाह नहीं किया और प्रेमी के साथ मिलकर अपने पति की हत्या करा दी। बता दें गांव के में इस बात की भी चर्चा हो रही है कि पत्नी के मोबाइल पर ही संतोष की बात हुई थी। इसके बाद ही वह शुक्रवार की शाम को वह मोरा बाजार के सरहरी गांव चला गया था। वह पहले से घात लगाए बदमाशों ने उसे अपने कब्जे में ले लिया और बाइक और मोबाइल लूटने के बाद उसकी गला रेतकर हत्या कर दी। मालूम हो कि शुक्रवार की रात भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के सरहरी गांव में पानी से भरे चंवर में उसका शव मिला था। धारदार हथियार से गला रेतकर उसकी जान ले ली गई थी। हम आपको यह भी बता दें कि संतोष कोलकाता से अपने घर आया था और उसे यहाँ पासपोर्ट बनवाना था। साथ ही आपको हम बता दें कि भगवानपुर हाट थाना क्षेत्र के सहसा गांव के संतोष भारती की हत्या के कारणों का पता लगाने के लिए थानाध्यक्ष पंकज कुमार की मांग पर रविवार को मुजफ्फरपुर से फॉरेंसिक जांच टीम भी बुलाई गई। उसने घटनास्थल पर पहुंचकर ब्लड के नमूने लेकर और अब जांच पड़ताल करने में जुटी हुई है।